हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Abhyas live पर। दोस्तों आज हम लोग लेकर आए हैं top hundred idioms and phrases. ये जो 100 idioms and phrases है ये आपके एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं। तो देखते हैं कि इस idioms and phrases के पार्ट वन में कितने क्वेश्चन आप कर पाते हैं, यानी इस 100 idioms and phrases के केवल 50 क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे और देखते हैं 50 क्वेश्चंस में कितने मार्क्स आपके आते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग पहले वर्ड मीनिंग की तरफ। पहला वर्ड मीनिंग है कि some people do not grease anybody's palm. अच्छा, यहाँ पर आप देखेंगे कि अंडरलाइन नहीं है, मैं थोड़ा इसको क्लियर कर देता हूँ। वर्ड है grease anybody's palm. Grease anybody's palm यानी ग्रीज द पाम का मतलब होता है कि जैसे पाम का मतलब हथेली और ग्रीज माने क्या होता है, गर्म करना, रगड़ रहे हैं। तो आप हथेली रगड़ रहे हैं कि भैया कुछ पैसा दो तो मामला आगे बढ़े। तो ग्रीज द पाम का मतलब क्या है कि आप रिश्वत देने की बात कर रहे हैं और रिश्वत के लिए इस्तेमाल होता है ब्राइब, यानी होगा क्या आंसर आपका, ब्राइब यानी रिश्वत देना इसका सही जवाब होगा। ठीक है, उसी तरीके से दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरा प्रश्न है हमारा, I was so appointed, I was so disappointed when my close friend, when my close friend left me in the lurch. अब यहाँ पर वर्ड जो है left me in the lurch, तो lurch, left me in the lurch का मतलब है कि मुसीबत में छोड़ देना। I was so disappointed, मैं बहुत उदास हो गया जब मैंने देखा कि मेरा जो दोस्त है वो मुझे बीच रास्ते में या उसने मुझे मुसीबत में छोड़ दिया। तो मुसीबत में छोड़ने के लिए आप कौन सा ऑप्शन लगाएंगे? आप लगाएंगे left me in trouble. Left me in the lurch का मतलब लेफ्ट मी इन ट्रबल यानी मुसीबत में छोड़ देना। आगे इसी तरीके से आते हैं तीसरी वर्ड मीनिंग में। तीसरा वर्ड मीनिंग है आपका कि the car broke down just as reached the edge of a cliff, it was indeed a close shave. देखिए कभी कभार अगर सेंटेंस में आपको पूरा दे देता है तो इसका मतलब यही है कि ये हमें और आसान बना रहा है। बट अगर डायरेक्टली केवल यही दिया रहता कि अ क्लोज शेव का क्या मतलब है, तो क्लोज शेव का मतलब होता है कि आप शेविंग कर रहे थे और बहुत ही आराम से कर रहे हैं ताकि आपके पास कोई खतरा ना रह जाए। और ये क्लोज शेव की जो स्थिति होती है इसको हम कहते हैं बाल बाल बचना, और इसी को दूसरी भाषा में हम नैरो एस्केप भी बोलते हैं। अ क्लोज शेव का मतलब है यहाँ पर नैरो एस्केप। क्या मतलब होता है इसका? नैरो एस्केप इसका मतलब होता है।
इसी तरीके से नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा the green eyed monster. The green eyed monster का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अभी जो मॉन्स्टर है ना, अभी धीरे धीरे ये भी जन्म लिया है, अभी आया है ये, लेकिन ये आदमी क्या है, मुझसे बहुत ज़्यादा जल रहा है। तो द ग्रीन आइड मॉन्स्टर का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है feeling of being jealous, feeling of being jealous यानी काफ़ी ज़्यादा मुझसे जलन की भावना रख रहा है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन है कि the carrot and stick policy, the carrot and stick policy, इसका मतलब है कि हमें अपना काम करवाने के लिए हमने क्या बोला, ले भैया गाजर खा ले और मेरा काम कर दे। उसने कहा नहीं करूँगा। फिर हमने निकाला स्टिक और पीटना शुरू कर दिया कि अब तो कर दे, यानी पहले घूस दिया और फिर घूसा दिया। तो घूस और घूसा, इसका मतलब कि काम करवाने के लिए मैंने रिवार्ड एंड पनिशमेंट की नीति अपनाई, यानी हमने क्या इस्तेमाल किया, हमने इस्तेमाल किया कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी को, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी को। नेक्स्ट है आपका question number six, the visit of our foreign minister to China proved a damp squib. A damp squib, ये वर्ड कई बार एग्जाम में आ चुका है। डैम्प स्क्वैब का मतलब होता है, जैसे आपको अगर मतलब नहीं समझ में आ रहा तो आप सेंटेंस पढ़िए, the visit of our foreign minister to China, यानी हमारे जो वित्त, हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका चाइना जाना और on a border issue, border issue पर उनकी कुछ बातें करना, ये साबित करता है, क्या साबित करता है भाई? आपका ऑप्शन दिया complete success, friendly gesture, hostile attitude, या इसका एक चौथा ऑप्शन है और कंप्लीट फेलर। तो यहाँ पर सही होना क्या चाहिए, कंप्लीट फेलर। कंप्लीट फेलर का मतलब हो गया कि उनका बात करना बिल्कुल पूरी तरीके से फेल हो गया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ चाइना पे बात करने से। ठीक है, चलिए सातवां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है take someone for a ride. Take someone for a ride का क्या मतलब है कि आपने किसी को बैठाया और उसके बाद कहा कि भैया आओ तनी घूम के आते हैं, उसको खूब घुमा रहे हैं, फुसला रहे हैं और उसको जो है कई बातों में लाने की, अपनी बातों में लाने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब आप सामने वाले को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। ट्राई टू ट्रिक समवन, सामने वाले को धोखा देना, take someone for a ride. अगला है इसी तरीके से fish in troubled water. Fish in troubled water को कैसे आप सॉल्व करेंगे? आप कल्पना करिए कि कोई मछली है और मछली को आप देख रहे हैं कि पानी में तड़प रही है। अब आप क्या सोचोगे? आप सोचोगे पहले क्या दिमाग में आएगा कि मछली को जो है उसको फिर ठीक से पानी में डाल देंगे या नहीं? आप सीधे समझ यार मछली ये किनारे आके इतना परेशान है, बाहर निकल गई है, एक काम करते हैं इसको ले जाते हैं घर और उसको भूज कर खा जाएंगे।
यानी वो मुसीबत में है मछली, तो आप उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, यानी make a profit out of disturbance. कोई इंसान की दुर्घटना हो गई और मान लीजिए उसे कुछ चोटें आ गई, वह रास्ते में गिर गया, और आप क्या कर रहे हैं, आप बल्कि उसके और जो पर्स है, सामान है, वो भी लेके भाग गए। तो fish in troubled water, make a profit out of disturbance हो जाएगा। इसी तरीके से वर्ड आपका है, जैसे हमने कहा she bought her new house for a song. यहाँ पर वर्ड क्या है, house for a song. For a song को हम क्या बताएंगे, फॉर ए सॉन्ग का मतलब होता है वेरी चीपली, यानी उसने बहुत ही सस्ते में एक नया घर खरीदा है। फॉर ए सॉन्ग, गाना गाते गाते एक तो घर खरीद लिया, इतना सस्ता था भाई, गाना गाते गाते घर खरीद लिया। दसवां वर्ड मीनिंग है आपका carry the day. Carry the day का मतलब होता है कि भैया इन्हीं का तो दिन है। कुछ लोग कहते हैं कि यार दिन था आज अपना, आज तो जितना भी हम खेलें, जितना भी हम सट्टे लगाएं, हम केवल जीतेंगे। तो कैरी द डे का मतलब होता है to win, carry the day to win, यानी जीतना हो जाएगा। अगला है be over the hill. Be over the hill. अब बी ओवर द हिल का मतलब क्या होता है, to be on a mountain top, to travel in the जज, to be too old to things, या टू do something incomplete. तो बी ओवर द हिल का मतलब हो गया कि कोई चीज़ जो है बहुत पुराना हो चुका है और वर्तमान समय में उसको अब चलन में भी नहीं रह गया है। तो काफ़ी पुराना कुछ ऐसे चीज़ें हैं, कुछ ऐसी कस्टम्स है, कुछ ऐसी फैशंस होते हैं जो बहुत पुराना हो चुका रहता है और उसका अब वर्तमान समय भी मतलब नहीं रहता है, तो बी ओवर द हिल हो जाता है मतलब। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका bring someone to book. Bring someone to book यानी किसी को भी आप जो है वो किताब के हिसाब से सज़ा सुना रहे हैं। तो ब्रिंग समवन टू बुक का मतलब क्या है, टू पनिश, यानी किसी को सज़ा सुनाना, किसी को सज़ा सुनाना। नेक्स्ट इसी तरीके से वर्ड होता है between the devils and deep sea. Between the devils and deep sea, इसका मतलब क्या है कि एक तरफ तो डेविल है और दूसरी तरफ गहरा सागर है और आप उनके बीच में फंसे हुए हैं, यानी between the two equally, between the two equally unpleasant choices, between the two equally unpleasant choices, आपको दो चॉइस हैं और दोनों के दोनों क्या हैं, अनप्लेजेंट हैं, आप दोनों नहीं चाहते हैं। इसी तरीके से वर्ड है आपका up and doing. Up and doing, up and doing का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है active. Up and doing, up and doing का मतलब क्या होता है, एक्टिव, ठीक है, एक्टिव।
The specialist who treats the disease of ears, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो कि कानों का इलाज करता है, यानी जो कान का रोग विशेषज्ञ है, उसको हम क्या बोलेंगे? तो देखो भाई, नेफ्रोलॉजिस्ट क्या होता है? ये किडनी का होता है। ऑप्थल्मोलॉजिस्ट क्या होता है? ये आइज स्पेशलिस्ट होता है। गायनकोलॉजिस्ट क्या होता है? ये वोमन के लिए होता है। तो अब बचा क्या आपका? ओटोलॉजिस्ट, यानी ईयर का जो स्पेशलिस्ट होता है उसे ऑटोलॉजिस्ट कहते हैं। ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन हो गया, इसमें आ गया है, कोई बात नहीं, आगे देखते हैं अगला। नेक्स्ट है आपका ब्लू ब्लड। अब ये ब्लू ब्लड क्या होता है? ब्लू ब्लड का मतलब होता है नीला खून, और इंग्लिश में ब्लू कहीं भी आया है तो उसे अच्छे संदर्भ में लिया जाता है, अच्छे सेंस में लिया जाता है। तो ब्लू ब्लड का मतलब कि belonging to a family of the highest social, यानी उच्च कुल में पैदा हुआ, यानी कि कुलीन वर्ग के जो लोग होते हैं उनको हम ब्लू ब्लड कहते हैं। Blue blood. Cut the mustard, cut the mustard का क्या मतलब होगा? कट द मस्टर्ड का मतलब होता है कि कुछ ऐसा काम करना जो बिल्कुल बेवकूफ़ी भरा हो, बिल्कुल बेवकूफ़ी भरा, making absurd expectation, making absurd expectation, मूर्खतापूर्ण जो है आपका एक्सपेक्टेशन था, तो कट द मस्टर्ड की बात हम करेंगे। नेक्स्ट है आपका कि वर्ड है आपका कुक द बुक्स, ठीक है। अब यहाँ वर्ड है cook the books. Cook the books का बुक का मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है कि आप किसी सामने वाले को कह रहे हैं कि अच्छा तुमने किताबें पढ़ी, तो उसने कहा अरे सर मैंने तो किताबों को का खाना बना दिया और खाना बनाने के बाद आपको वही परोस दिया। तो ये क्या कर रहा है? ये सामने वाले को to record a false information, कोई एक झूठी जानकारी दे रहा है। ये दूसरे शब्दों में ऐसे आप समझ सकते हैं कि पूछा कि अरे तुमने चोर को देखा कि इधर की ओर भागा है, उसने कहा इधर नहीं इधर भागा है, दूसरा दिशा बता दिया। टू रिकॉर्ड फॉल्स इंफॉर्मेशन यानी गलत इंफॉर्मेशन देना इसका सही जवाब होगा। इसी तरीके से वर्ड है call spade spade. Call spade spade का मतलब होता है किसी चीज़ को साफ साफ कह देना, किसी चीज़ को साफ साफ कह देना। कॉल स्पेड स्पेड, आंसर कौन सा होगा? आंसर सी वाला इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, कॉल स्पेड स्पेड। फिर इसी तरीके से होता है burn a hole in the pocket, burn a hole in the pocket, यानी हम कहते हैं बर्न पॉकेट में क्या हो गया, छेद हो गया है। Burn a hole in the pocket, pocket में छेद हो गया है, पॉकेट में छेद हो गया है मतलब कि पैसा रख रहा हूँ उड़ जा रहा है, पैसा रख रहा हूँ उड़ जा रहा है, यानी तेज़ी से पैसा खत्म हो रहा है। तो money that is spend quickly, जो बहुत तेज़ी से पैसा खत्म होता है।
आगे कहते हैं bury the hatchet, bury the hatchet. Bury का मतलब दफनाना, हैचेट माने कुल्हाड़ी। आपने कुल्हाड़ी को दफना दिया, यहाँ से झगड़ा खत्म हो गया। टू मेक पीस, अब आप शांति स्थापित करना चाह रहे हैं, झगड़ा समाप्त हो गया आज के बाद से, ठीक है। इसके बाद से आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 24 पर। हम लोग 24वें क्वेश्चन पर, ये देखिए उल्टा क्वेश्चन है। 24वां जो है ये पहले ही मीनिंग दे चुका है कि डे ड्रीम, दिन में सपना देख रहा है, उसका ख्याल पता नहीं कहाँ है। और इसके लिए जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं ये चारों idioms हैं। A bull market, burn the midnight oil, in brown study और द क्रॉस स्वॉर्ड्स। तो डे ड्रीम के लिए सही अर्थ क्या होगा, सही idioms क्या होगा, तो वो होगा in brown study. In brown study, in brown study का मतलब होता है कि आप बिना किसी ख्याल, मतलब आप पढ़ाई कर रहे हैं और आपका मन कहीं और लगा हुआ है, किताबें खुली हैं लेकिन आप किसी के ख्यालों में बैठे हुए हैं, किसी के ख्यालों में पड़े हुए हैं, तो आप दिन में ही सपने देख रहे हो, इन ब्राउन स्टडी या केयरलेस स्टडी कर रहे हो आप, ठीक है। आगे इसी तरीके से है टू बीट मर्सीलेसली, ये भी सेम उल्टा दिया हुआ है। बीट मर्सीलेसली यानी किसी को निर्दयतापूर्वक मारने को क्या कहते हैं। तो पहला है ब्रेक द आइस, इसका मतलब होता है to start the conversation. Black and blue, black and blue का मतलब होता है किसी को बहुत बुरी तरीके से पीटना। बर्न वंस बोट, वापस जाने के रास्ते को बंद कर देना। और ब्रिंग टू द बुक्स का मतलब होता है टू पनिश, यानी कि सजा देना। तो ब्लैक एंड ब्लू का मतलब टू बीट मर्सीलेसली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, cut the Gordian knot. Cut the Gordian knot का मतलब क्या होता है कि आप गुत्थी सुलझा रहे हैं, कोई डिफिकल्ट प्रॉब्लम है उसका सलूशन कर रहे हैं, तो ये क्या होगा, to solve the difficult problem, cut the Gordian knot. 27 कहता है take someone for a ride, फिर से वही बात हो गया, take someone for a ride. मैंने बताया था ट्राई टू ट्रिक समवन, यानी किसी को धोखा देना, किसी को धोखा देना। फिश इन ट्रबल्ड वाटर, फिर से वही बात हो गई कि इसमें हमने make profit out of a disturbance, यानी डिस्टर्बेंस से हम क्या कर रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा रिपीट हो गया है। अब 30 नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। The noble man give up the ghost, the noble man give up the ghost, यानी जो सज्जन आदमी था उसे तो भूत लेके चले गए, यानी कि वो क्या हो गया, मर गया है। तो give up the ghost, give up the ghost का मतलब होता है टू डाई, यानी उनकी मृत्यु हो जाना, उनकी मृत्यु हो जाना। टू पुट अप विथ, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये word. To put up with का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टू टॉलरेट, यानी कि बर्दाश्त करना। टू टॉलरेट यानी कि बर्दाश्त करना, इसका सही जवाब होगा to put up with.
आगे है you can easily overcome the situation of you keep your head. Keep your head का मतलब क्या है कि आप किसी भी सिचुएशन को जीत सकते हैं, बस आप क्या करिए, रिमेन काम, यानी शांति बनाए रखिए, शांति बनाए रखिए, बिल्कुल आपका जो है हर प्रॉब्लम का सलूशन हो जाएगा। ठीक, आगे इसी तरीके से क्वेश्चन है कि I am ready to meet you half way, I am ready to meet you half way, यानी मैं तुमसे मिलने को तैयार हूँ लेकिन आधे रास्ते पर। आधे रास्ते का मतलब क्या हो गया कि भाई मैं तुम्हारे घर तक नहीं आने वाला हूँ, तुम आओ आधे रास्ते, आधे रास्ते आके मेरा इंतजार करो, फिर मैं तुमसे मिलूंगा। इसका मतलब कि ready to compromise with you, यानी तुमसे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए क्या है भाई, तैयार है। ठीक है ना, तैयार है। आगे चलते हैं, टू लुक सैड, ये फिर से हमने कहा ये उल्टा किया हुआ है। टू लुक सैड यानी जो है उदास दिखना, ये मीनिंग है। idioms जो है वो आपके चार ऑप्शन में दिया हुआ है। जैसे हम कहते हैं फेयर वेदर फ्रेंड, तो फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब होता है अच्छे समय का साथी, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता। वियर ए लॉन्ग फेस, आपने एक लंबा सा उदास सा चेहरा बना लिया है, लॉन्ग फेस मुंह लटका लिया है, तो ये हो सकता है इसका सही जवाब। मैन इन द स्ट्रीट का मतलब होता है तुच्छ व्यक्ति, और टर्न अ ब्लाइंड आई का मतलब होता है टू इग्नोर, यानी कि इग्नोर कर रहे हैं आप सामने वाले को। सेम इसी तरीके से हम पैंतीसवें पर आते हैं। पैंतीसवां क्वेश्चन आपका क्या कहता है, कह रहे हैं कि someone who spends too much time watching TV, यानी ऐसा आदमी जो ब-, अपना ज़्यादातर समय क्या करता है, टीवी देखता रहता है, बस टीवी देखता रहता है। अब इसके लिए क्या फ्रेज होगा, तो turn over a new leaf ये नहीं होगा, a snake in the grass ये भी नहीं होगा, हिडन एनिमी होता है। होगा क्या, काउच पोटैटो। काउच पोटैटो का मतलब होता है दिन भर टीवी देखने वाला, दिन भर टीवी देखने वाला। आगे है to be wise beyond one's age, यानी एक आदमी जो है अपनी उम्र से भी ज़्यादा बुद्धिमान है। जैसे आजकल के बच्चे, आप लोग इस जनरेशन के बच्चे जो हैं अपनी उम्र से भी ज़्यादा जानकारी रख रहे हैं। जैसे लगता है कि नौजवान कंधे पर बूढ़ा सर रख दिया गया हो, यानी old head on young shoulders, यही इसका सही idioms होगा, सही idioms होगा। ठीक है, आगे फिर से अभी जस्ट उल्टा ये चल रहा है मामला। वर्ड है समरी। समरी के लिए कौन सा idioms and phrases होगा, कौन सा idioms होगा? लॉन्ग एंड शॉर्ट, बिल्कुल लॉन्ग एंड शॉर्ट का मतलब होता है समरी। किक द बकेट का मतलब होता है पास अवे, यानी किसी की मृत्यु हो जाना। और कीप एट आर्म्स लेंथ का मतलब होता है कीप जो है अवे फ्रॉम, यानी थोड़ी दूरी बनाना किसी चीज़ से, कीप डिस्टेंस फ्रॉम।
नेक्स्ट है take the bull by the horns. Take the bulls by the horns, यानी जो आप बुल को जो है सांड को उसके सींग पकड़ के लड़ रहे हैं, यानी क्या कर रहे हैं, to face danger with courage, यानी जो डेंजर है उसका आप साहस के साथ सामना कर रहे हैं, साहस के साथ, उस करेज के साथ डेंजर को फेस कर रहे हैं। नेक्स्ट है to be at sixes and sevens. To be at sixes and sevens, इसका मतलब कि आप जा रहे हैं घर पे और देखते हैं कि यार आपका दिमाग तो एकदम सिक्सेज एंड सेवन्स हो गया है, यानी a state of total confusion and disorder, एक ऐसी अवस्था जिसमें आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कि क्या करें क्या ना करें, तो इसको टोटल कन्फ्यूजन डिसऑर्डर कहते हैं। To be at sixes and sevens हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला है burn candles at both ends, यानी दोनों एंड्स पर आपने बड़ी ही मेहनत किया है। कैंडल एट बोथ एंड्स, यानी इसका सही क्या होगा, होगा स्क्वेंडर। क्या होगा, स्क्वेंडर इसका सही जवाब होगा। ठीक है, हम लोग को 50 क्वेश्चन करना है और हम लोग 40 कर चुके हैं, 51 पे आ चुके हैं। 51 क्या कह रहा है भाई, 51 कह रहा है कि रिपेंट के लिए आप क्या लगाते हैं। रिपेंट माने क्या होता है, रिपेंट माने होता है पछतावा। रिपेंट माने क्या होता है, इसका मतलब होता है पछतावा। तो पछतावा के लिए आप क्या करते हैं, कौन सा idioms लगाते हैं, cry for, cry over spilt milk, cry for the moon, call names या कूल वंस हिल्स। देखिए जब आप बात करते हैं कि कूल्स वंस हिल्स, तो इसका मतलब क्या होता है, किसी का इंतज़ार करना, यानी wait for someone. Call names का मतलब होता है टू अब्यूज़, यानी गाली देना, और क्राई फॉर द मून का मतलब होता है असंभव चीज़ पाने की कोशिश करना। तो बचा क्या, क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क, यानी दूध जो है थोड़ा उबल गया है उसके लिए आप चिल्ला रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं आप, रिपेंट कर रहे हैं, फालतू का पछतावा कर रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं है। Our principal is not a man to mince, यानी जो टू मिन्स मैटर्स होता है इसका क्या मतलब होता है, टू मिन्स मैटर का मतलब टू से समथिंग माइल्डली, यानी कि किसी भी बात को बड़ी ही धीरे से, आराम से, विनम्रता से कह रहा है, भले वो बात जो है थोड़ी टफ वाली हो, लेकिन फिर भी ठीक है। इसी तरीके से be in tight corner, be in tight corner का मतलब होता है in a very difficult situation, यानी आप बड़ी, बड़ी ही कठिन स्थिति में आ चुके हैं क्योंकि आप कॉर्नर में पड़े हुए हैं, बिल्कुल टाइट स्थिति में। 44 क्वेश्चन क्या कहता है, 44 क्वेश्चन कह रहा है कि thousand put on daily fight to keep the wolf from the door. To keep the wolf from the door का मतलब होता है अवॉइड स्टारवेशन। स्टारवेशन माने भुखमरी, यानी भुखमरी से दूर रहना, भुखमरी को दूर रखना है ना, अवॉइड स्टारवेशन।
Showed the white flag, आप क्या कर रहे हैं, सफ़ेद रंग का झंडा दिखा रहे हैं। इसका मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप सामने वाले के समर्पण कर रहे हैं, यानी सरेंडर कर रहे हैं, सरेंडर कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है 46, all Latin and Greek to me. हमारे लिए तो भैया सब कुछ लैटिन और ग्रीक में समझ में आ रहा है, हमें तो अंग्रेजी और हिंदी समझ में आती है लेकिन लैटिन और ग्रीक नहीं समझ में आती है, यानी ये क्या है, समझ से बाहर है। इनकम्प्रहेंसल इसका सही जवाब होगा, इनकम्प्रहेंसिबल इसका सही जवाब होगा। 47 है आपका कि the proposal were hanging like a Damocles sword. Damocles sword का मतलब क्या होता है, एक ऐसा खतरा जो हमेशा बना रहता है, जो कभी भी हो सकता है। तो इसको हम बोलते हैं कि an impending but uncertain danger, मतलब वो है तो होना तो है लेकिन कब ये पता नहीं, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं टूक टू हिज हील्स, यानी वो हाथ में हील्स लिए, चप्पल लिए और उसके बाद क्या की, भाग लिए। तो ran away in fear, ran away in fear यानी कि डर के भाग जाना। क्या करना भाई, डर के भाग जाना, डर के भाग जाना। दो और हम लोग कर लेंगे, 50 हमारा पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट है ड्रैकोनियन लॉ। ड्रैकोनियन लॉ क्या है कि 7वीं सदी के आसपास एक रूलर हुआ था ड्रैकन। ड्रैकन ने एक कानून बनाया था कि कोई भी छोटी से छोटी प्रॉब्लम होगी, कोई भी छोटी से छोटी अगर गलती भी तुम करते हो तो उसकी बड़ी सज़ा दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक बार क्या हुआ था कि एक डॉलर की चोरी हो गई थी तो उसके लिए उस व्यक्ति को मौत की सज़ा सुनाई गई थी। तो इस तरीके का कानून जो होता है वो एक्सट्रीमली सीवियर लॉ, इस तरीके का कानून बहुत ही सख्त कानून होता है जिसमें छोटी से छोटी आपके ऑफेंस या क्राइम के, के लिए बड़ी से बड़ी जो है पनिशमेंट दिया जाए। And last one is the to discourage doing something. To discourage doing something, किसी को आप डिस्करेज कर रहे हैं कुछ करने के लिए तो क्या कर रहे हैं उसको, थ्रो कोल्ड वाटर, उस पर ठंडा पानी फेंक दे रहे हैं ताकि उसका हिम्मत टूट जाए। ये इसका सही मायने होगा। लेडीज़ मैन नहीं होगा, जो औरतों के साथ ज़्यादा समय बिताए, उनके बीच ही बैठना पसंद करे, उन्हें हम लेडीज़ मैन कहते हैं। और कीथ एंड किन का मतलब होता है सगे संबंध, रिलेटिव्स, तो ये भी इसका सही जवाब नहीं होगा। 50 का थ्रो कोल्ड वाटर इसका सही जवाब होगा। तो हम लोग 50 वर्ड मीनिंग को सॉल्व कर चुके हैं। अब हम 51 से लेके 100 वर्ड मीनिंग को अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे और देखेंगे किसमें से कितने वर्ड मीनिंग आपको तैयार हो गई है। तो ये सारे के सारे वर्ड मीनिंग आप बिल्कुल तैयार कर लेंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर ज़रूर करें। Thank you very much and जय हिंद।